आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें गिवन है कि एक limiting angle of prism होता है is defined as the largest angle of the prism A for which no emergent ray is observed. तो हमें बताना है limiting angle ए नॉट क्या होगा for the glass prism having refractive index mu. और एक प्रिज्म है जिसका limiting angle for the light of wavelength है lambda नॉट. तो उसमें पूछा कि can there be any emergent ray for the light of wavelength lambda less than lambda naught. तो इसमें हम लोग पहले देखते हैं कि हमें जो limiting angle दे रखा है ए नॉट वो है एक अपर लिमिट। तो अगर हम लोग एंगल ऑफ द प्रिज्म को इंक्रीज़ करें, यानी अगर हम लोग एंगल ऑफ द प्रिज्म को इंक्रीज़ करें तो एक पॉइंट आएगा जब यहाँ पे हमारी जो लाइट रे होगी ये अलॉन्ग द सरफेस चली जाएगी, वो हमारा ए नॉट रहेगा, यानी limiting angle. तो हम लोग यहाँ पे लिमिटिंग केस भी लेते हैं इंसिडेंस का, एक ग्रेजिंग इंसिडेंस लेते हैं। ग्रेजिंग इंसिडेंस यानी अलॉन्ग दिस प्लेन. तो हम लोग सिमेट्री से बता सकते हैं कि अगर ये एंगल आर है यानी एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, तो ये एंगल भी आर होगा। तो हम लोग ज्योमेट्री से देख सकते हैं कि जो ए होगा वो हो जाएगा टू इंटू आर। अब हमें पता है कि यहाँ पे टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होना चाहिए, तो आर इस केस में है equal to the critical angle C, तो जाएगा टू सी। और क्रिटिकल एंगल होता है हमारा sine inverse of one by mu, जहाँ पे mu जो है वो है refractive index ऑफ ग्लास। तो ये हमारा critical angle A naught, limiting angle A naught रहेगा, जिससे आगे हमारा टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन अकर करेगा। बी पार्ट में हमसे पूछा है कि एक limiting angle है light of the wavelength lambda के लिए, तो lambda less than lambda naught में emergent ray हो सकती है, ये हमें बताना है। तो obviously for lambda less than lambda naught, for lambda less than lambda naught हमारी जो emergent ray है, नो emergent ray पॉसिबल, क्योंकि इस केस में हमारा इसके लिए जो refractive index है वो ज़्यादा रहेगा। तो इसमें हम लोग बता सकते हैं कि जो एंगल रहेगा इंसिडेंस का वो क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा ही होगा। तो जो भी wavelength, जिस जो भी लाइट होगी जिसकी wavelength इससे कम होगी वो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन करके वापस मीडियम में चली जाती है, यानी T I F total internal T I F T I R total internal reflection occurs.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।